नमस्कार, आप सबका मेरे channel bindaas cooking with Ritu में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे फ्रेश honey orange mojito. इसके लिए हमें चाहिए 30 ml शहद, एक ऑरेंज या समर ऑरेंज जिसको मैंने काट के बीज निकाल दिए हैं, एक फ्रेश ऑरेंज का जूस, एक नींबू का रस और एक चम्मच सब्जा के बीज जिन्हें मैंने एक घंटे पहले पानी में भिगो दिया था, 10 से 12 पुदीने के पत्ते। सबसे पहले हम गिलास के अंदर अपना ऑरेंज ऐड कर देंगे। ऑरेंज में से बीज हमें अच्छी तरह निकाल देने हैं और इसके ऊपर एक वाइट सा छिलका होता है वो भी हमें अच्छी तरह साफ़ कर देना है, वरना ये सारे मोहितो को कड़वा कर देगा। अब हम इसके अंदर पुदीने के पत्ते ऐड कर देंगे और साथ में शहद भी ऐड कर देंगे। आप शहद की जगह पिसी चीनी डाल सकते हैं, पर शहद इसके टेस्ट को बहुत अच्छा एनहेंस कर देगा और बैलेंस भी करेगा। अब हम मडलर की हेल्प से इन्हें अच्छी तरह से मैश करेंगे। इस तरह मैश करने से जो पुदीने का रस है वो शहद और ऑरेंज ये तीनों आपस में बहुत अच्छी तरह मिक्स हो जाते हैं और बहुत ही अच्छा कूल फ्लेवर देते हैं। आप मडलर की जगह बेलन या किसी और चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे आप इन्हें अच्छी तरह मैश कर पाओ। अब हम इसके अंदर lemon juice ऐड कर देंगे। इस तरह से lemon juice ऐड करने के बाद अब हम इसके अंदर orange juice भी ऐड करेंगे। ये मैंने एक lemon juice लिया है, आप चाहें थोड़ा कम या ज़्यादा ले सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। एक ऑरेंज का जूस मैंने ऐड कर दिया, जूस मैंने बिल्कुल फ्रेश निकाला था। अब हम दो टेबलस्पून सब्जा के बीज ऐड कर देंगे। एक टेबलस्पून सब्जा के बीज को हाफ कप पानी में भिगोने पर वो लगभग चार टेबलस्पून बीज बन जाते हैं फूल कर। इस तरह अब हम इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और बाद में हम इसके अंदर आइस ऐड कर देंगे। आप चाहें तो आइस क्यूब्स ऐड कर सकते हैं या आइस को क्रश भी कर सकते हैं। अब हम इसके अंदर soda water ऐड कर देंगे। आप चाहें इसकी जगह पानी या टोटल orange juice ऐड कर सकते हैं, पर सोडे से इसका फ्लेवर बहुत बढ़ जाता है और बहुत टेस्टी लगता है ये। इस तरह से हमारा फ्रेश orange mojito बनकर तैयार है। अगर आप सबको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। आपका मेरी वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। धन्यवाद।